आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी kesar पिस्ता malaikulfi, जिसे बनाना भी काफ़ी आसान है और खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी है कि वो तो मैं आपको बता ही नहीं सकती हूँ। तो इसके लिए हमें कढ़ाई में डालना है दूध, जो कि मैंने एक लीटर के करीब लिया है। अब हम इस दूध में एक उबाल आने देंगे और इसे तब तक ना उबाल आने देना है जब तक इस दूध की क्वांटिटी एक लीटर से आधा लीटर नहीं हो जाता। और एक बात, आप यहाँ पे फुल फैट मिल्क ही लीजिएगा, इससे हमारी कुल्फ़ी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनेगी। अब हमारी दूध की क्वांटिटी भी कम हो गई है तो हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से चीनी, one by fourth table spoon के करीब इलायची पाउडर, और अब हम इसमें केसर एक्सट्रैक्ट डाल देंगे या फिर आप केसर वाला दूध भी डाल सकते हो। और इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डालेंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पे पिस्ता, बादाम और काजू डाला है, एकदम बारीक कटा हुआ।
इससे
जब आप कुल्फ़ी खाइएगा ना तो एक अच्छा सा क्रंच आएगा। और अब मैंने यहाँ पे दूध में थोड़ा सा मिल्क पाउडर डाल के मिक्स कर लिया है और अब हम इसे भी कढ़ाई में डाल देते हैं। ध्यान रहे कि गर्म दूध में मिल्क पाउडर डालकर मिक्स नहीं करना है। और अब हम इसे कढ़ाई में डालने के बाद अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए तब तक पकाएंगे जब तक ना थोड़ा सा ये और भी ज़्यादा गाढ़ा नहीं हो जाता। और किनारे में जो भी मलाई जम जाती है ना, हम उसे कुछ इस तरीके से स्क्रैच करते हुए निकाल लेंगे। अब आप देख सकते हैं कि दूध हमारी काफ़ी गाढ़ी हो गई है और ठंडा होने के बाद ये थोड़ी सी और गाढ़ी हो जाएगी। तो अब यह पूरी तरीके से ठंडी भी हो गई है। तो अब मैंने यहाँ पे पेपर कप्स लिया है, आप कोई भी मोल्ड वगैरह भी ले सकते हो, इससे ना बहुत ही ईजिली निकल जाती है, इसलिए मैंने पेपर कप्स लिए हैं। और अब हम इसमें तैयार किया हुआ दूध का मिक्सचर डाल देंगे और ऊपर से एल्युमिनियम फॉइल लगा देंगे। अगर आपके पास एल्युमिनियम फॉइल ना हो तो आप कोई भी, अ, इको बैग वगैरह लगा सकते हो या फिर दूध की थैली वगैरह भी ऊपर से लगाकर और रबर लगाकर लगा सकते हो। और अब हम इसमें आइसक्रीम स्टिक्स इंसर्ट कर देंगे, यानी लगा देंगे, और इसे पाँच से छः घंटे के लिए फ्रीज कर लेंगे। और पाँच से छः घंटे बाद अब हम इसे डिमोल्ड करेंगे। यकीन मानिए ये कुल्फ़ी दिखने में जितनी अच्छी लग रही है ना, खाने में उससे भी ज़्यादा अच्छी थी और ये तो मार्केट से भी बहुत ज़्यादा अच्छी बनी थी। तो आपको एक बार ये kesarpistamalaikulfi ज़रूर से ट्राई करनी चाहिए, आपको बहुत पसंद आएगा। बाय।